नमस्कार, आप देख रहे हैं खास बात, मैं हूं आपके साथ आलोक। प्रदेश में गंभीर रोगों के इलाज के लिए तमाम सारी व्यवस्थाएं की जा रही हैं। राजधानी में केजीएमयू के बाद एसजीपीजीआई में भी व्यवस्था की गई और फिर उसके बाद लोहिया संस्थान में। कुल मिलाकर कोशिश यही है कि मरीजों को बेहतर से बेहतर सुविधाएं दी जाएं। तो लोहिया संस्थान में क्या कुछ खास इंतजाम है मरीजों के उपचारों के लिए, और सीधी सी बात है कि जो इलाज के साथ साथ जो तीमारदार हैं उनके लिए भी क्या कुछ व्यवस्था है, और जिन्हें हम कहते हैं क्रॉनिक डिजीज उनके लिए किस तरीके की चिकित्सा व्यवस्था है। ऐसे तमाम सारे सवालों के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ हैं लोहिया संस्थान के निदेशक डॉक्टर ए के त्रिपाठी जी। एके त्रिपाठी जी नमस्कार, बहुत बहुत आपका स्वागत है। और डॉक्टर साहब, जब हम बात करते हैं जब लोहिया संस्थान की, तो बहुत शुरुआत की बात है, जब जहन में वो तस्वीर आती है जब दिल्ली के एम्स और यूपी के लोहिया संस्थान, क्या कह सकते हैं?
बिल्कुल कह सकते हैं, बल्कि दिल्ली के एम्स से बेहतर भी करने की उम्मीद है। <laughs> जी।
तो अगर आप, जब आपने कहा है त्रिपाठी जी कि बेहतर कह सकते हैं, तो किन किन मामलों में और क्या कुछ खास सुविधाएं हैं यहाँ पर?
देखिए, लोहिया संस्थान तो करीब दस साल से है।
जी जी।
अभी जल्दी जो संयुक्त चिकित्सालय लोहिया था उसका विलय हुआ है।
हम्म जी जी।
ये हॉस्पिटल जैसे बलरामपुर हॉस्पिटल सिविल है उस तरह का है रहा है।
हम्म।
अब ये संस्थान में विलय इसका हुआ, शामिल हो गया है। तो प्राथमिकता ये है कि जो अस्पताल हमें मिला है उसको हम उस स्तर तक ले आएँ जिस स्तर पर संस्थान है।
जी।
वो स्तर हो मरीजों में उनकी सहूलियात का, उनकी गुणवत्ता पर इलाज का और स्टैंडर्ड ऑफ ट्रीटमेंट।
जी। जी।
तो इसमें बड़ी चुनौती है और हम कोशिश यही कर रहे हैं कि जो अस्पताल मेरा 350 बेड का बढ़ करके जो 450 बेड्स और मिल गए हैं, उनको उनका इंतजाम हम इस तरह करें कि इलाज मरीजों का उसी स्टैंडर्ड का हो जैसे लोहिया संस्थान में होता रहा।
हम्म। जी बिल्कुल, कोशिश यही रहती है कि बेहतर से बेहतर सुविधाएं दी जाएं। लेकिन जब हम बात करते हैं डॉक्टर साहब लोहिया संस्थान और लोहिया हॉस्पिटल, ये तो विलय हो गया, ये तो आम मरीज को नहीं जरूरत है, ये तो आप लोगों के टेक्निकल टर्म हो गया। लेकिन मरीज को क्या चाहिए? बेहतर सुविधाएं, उनके तीमारदारों को बेहतर ट्रीटमेंट चाहिए। तो इसके लिए जब से आपने कार्यभार संभाला एज ए डायरेक्टर, किस तरीके का आप परिवर्तन वहां पर पा रहे हैं?
देखिए, शुरुआत में मुझे लगा कि कोई मरीज आता है तो उसको चार जगह लाइन लगानी पड़ती है।
हम्म। जी।
सबसे पहली लाइन लगानी पड़ती है रिसेप्शन पर पर्ची बनवाने के लिए, उसके बाद फिर डॉक्टर के चैम्बर के सामने, उसके बाद ब्लड की जांच कराने के लिए पैसा जमा करना, उसके बाद ब्लड की जांच कराना।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो चार जगह लाइन लगानी पड़ती है एक मरीज को, तो इसमें पूरा दिन बीत जाता है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, इसका कोई उस समय कोई विकल्प ही नहीं था क्योंकि करना तो है ही है। अच्छा, लाइन क्यों लंबी लगती है? क्योंकि मरीज ज़्यादा है।
मरीज
तो ये हुआ कि क्यों ना इसमें यही हो सकता, अच्छा मरीज़ ज़्यादा ना हो ये हमारे हाथ में नहीं है, क्योंकि अच्छा काम करेंगे तो, तो मरीज़ और बढ़ेंगे,
बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है कि लखनऊ की नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश के बाहर के भी लोग आते हैं।
आएंगे फिर।
बिल्कुल।
तो ये लगा कि मरीज़ तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, क्यों ना ऐसी अपनी व्यवस्था की जाए जिससे कि जिनको चार जगह लाइन लगानी पड़ रही है उनको दो जगह लगानी पड़े, जिनको एक घंटे लाइन लगानी पड़ रही है उनका दस मिनट में हो जाए।
हम्म।
इसके लिए था कि हमें कुछ जगह ऐसी बनाई जाए जहाँ पर काउंटर्स ज़्यादा किए जाएँ। तो आकर पहला काम ये किया कि संस्थान के बगल में एक बहुत बड़ा हॉल था, ओपन टाइप का, करीब पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट का। वो जगह पार्किंग होती थी, तो मैंने पार्किंग की जगह और भी सुनिश्चित की और सोचा कि इस हॉल में अगर बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ा हॉल बने जहाँ पर कम से कम सात आठ सौ लोग एक साथ खड़े रह सकें बिना भीड़ के, और करीब तीस काउंटर वहाँ बनाए और वहाँ पर पानी पीने की सुविधा हो, कैंटीन हो और इमरजेंसी डॉक्टर बैठे कि मान लीजिए कोई आउटडोर में आया, लाइन लगाया, गिर जाए, परेशान हो जाए, कोई स्ट्रेचर का भी हो, हेल्प काउंटर भी हो और किसी एक लाइन में दस से ज़्यादा लोग एक बार में ना रहे, ठीक।
हम्म। जी।
वहाँ से बनवा पर्ची, क्योंकि देखिए कोई मरीज़ आता है तो तीन या चार उसके साथ आते हैं और करीब एक मरीज़ अगर है तो समझ लीजिए अगर एक हज़ार मरीज़ हैं तो समझ लीजिए दो हज़ार उनके तीमारदार, तीन हज़ार हो गया।
जी।
अब उस रोक भी नहीं सकते, कैसे पहचाने कौन मरीज़ है कौन तीमारदार है, तो प्रॉब्लम होती थी। तो क्या हुआ, रिसेप्शन में तो एक हज़ार लोग आ जाएंगे वहाँ, वहाँ से ये बात हो जाएगी, उनके पर्चे पर लिख दिया जाएगा, जल्दी हो जाएगा ये कि आप ओपीडी नंबर वन में जाएं कि टू में जाएं कि थ्री में जाएं, और वो वही मरीज़ फिर आएगा ओपीडी वन में, तो केवल जिसके पास पर्चे पर रहेगा वही केवल अंदर आएगा, एक तीमारदार आ जाएगा, बाकी चार पांच लोग हैं जिस गाड़ी में आए गाड़ी में बैठे रहें।
जी। जी। जी।
क्योंकि देखिए भीड़ बढ़ती है तो केवल भीड़ की बात नहीं है, यहाँ बात यह है कि
जो मरीज हैं वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित।
उससे इन्फेक्शन बढ़ता है।
बिल्कुल।
जो, जो फुटफॉल होता है, जितने कम भीड़ रहेगी इन्फेक्शन स्प्रेड होने के चांसेस कम रहेंगे।
जी।
मान लीजिए किसी तीमारदार को खांसी आ रही है, उसका इन्फेक्शन बढ़ गया।
जी।
सुरक्षा की बात है, कहीं कोई दुर्घटना होती है, कोई आग, कोई ऐसी बात होती है तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है।
जिम्मेदारी। जी, लेकिन डॉक्टर साहब अभी भी जिस तरीके से आपने काफ़ी बदलाव किया और आपके आने के बाद चीज़ें काफ़ी बेहतर हुई हैं, लेकिन अभी भी अगर लोहिया संस्थान की बात करें, कोई क्रॉनिक या सीरियस डिजीज़ की बात करें, भैया लंबा वक्त लगता है। हम बिल्कुल एक ये सवाल डॉक्टर साहब आम मरीजों की तरफ से पूछ रहे हैं, ये सवाल ये मेरा एक डायरेक्टर की तरफ से नहीं है बिल्कुल।
वो मरीजों को जो एहसास है उससे ज़्यादा मुझे एहसास है, क्योंकि मैं जाता हूँ चुपचाप, मेरी एक निगाह उधर रहती है कि कैसे बैठा है, क्या कर रहा है, क्या है फिर।
जी।
तो देखिए वही मैंने कहा, पहले भी कहा कि मैं भीड़ को कम नहीं कर सकता, बल्कि खुशी होती है कि चलिए हमारे पास लोग आ रहे हैं।
जी।
अब मुझे खुद अपने घर में इंतजाम करना है कि किस तरह से भीड़ को किस तरह से हम करें कि लोगों को कम से कम परेशानी हो।
जी। जी।
तीमारदारों के लिए था एक, एक बड़ा सा हॉल। अब आप जब इंस्टीट्यूट के गेट में घुसेंगे, गेट नंबर वन से, तो दाहिने हाथ पर एक बहुत बड़ा एक, एक एरिया है जो कवर्ड, उसमें कुछ नहीं था, ऐसे ही कूड़ा पड़ा हुआ था।
जी।
उसको आने के दस दिन के अंदर साफ कराया, वहाँ करीब पंद्रह तखत लगा दिए तो हमने कहा कम से कम बरसात में आराम मिलेगा।
तो कुछ बेहतर नतीजे आ रहे हैं उसके?
लीजिए वहाँ जाते हैं। अच्छा फिर ये बात थी कि वहाँ पंखे नहीं थे। फिर ये था कि अगर पंखा 24 घंटे चलता रहेगा तो जल जाएगा। तो उसके लिए गार्ड की ड्यूटी है कि वो बताए कि पंखा कब चलाया, कब ऑफ किया। फिर पंद्रह, जब वो चार्ज लेता है तो ये देखता है कि पंद्रह तखत बच्चे हैं कि नहीं, कोई कोई उठा तो नहीं ले गया। हर चीज़ बिल्कुल बंदोबस्त किया कि बिल्कुल साफ सुथरा रहना चाहिए, कौन उसका जिम्मेदार है, पानी उसमें आ रहा है नहीं आ रहा है। फिर पानी की व्यवस्था नहीं थी, तो चार जगह वाटर कूलर लगाए गए, उसका, उसके स्रोत का देखा गया।
जी।
डस्टबिन थे, आप देख रहे होंगे, अब डस्टबिन में चारों तरफ अच्छे से डस्टबिन लग गए हैं। तो पूरा ध्यान इस पर है कि जो हम कर रहे हैं वो अच्छी तरह से मरीजों को फ़ायदा हो और सहूलियत के साथ।
बिल्कुल, कोशिश यही है कि मरीजों को बेहतर से बेहतर चिकित्सकीय सुविधा मिले, इसके लिए पूरी तरीके से जो प्रबंधन है वो जिम्मेदार और अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभा भी रहा है। डॉक्टर साहब, जब हम विलय को लेकर के बात कर रहे थे, बड़ा हम लोग भी न्यूज़ में हैं तो न्यूज़ पर प्रदर्शन चल रहा था बहुत, तो अब सारा की सारी जो दिक्कतें थी वो दूर हो गई?
ईश्वर की कृपा से सब सही है।
जी।
उसमें ये देखिए, वहाँ के कर्मचारी जो हम हमेशा से काम कर रहे थे उनको डर था कि हम कहाँ जाएंगे, तो ये हुआ कि उनको कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है, वो यहीं रहेंगे।
हम्म।
उनको क्योंकि देखिए संस्थान है, मेरा एक्ट है अलग टाइप का है, वो एम्स लाइक है, पीजीआई लाइक है, तो ऐसा नहीं था कि उन कर्मचारियों को अपने यहाँ टोटल ले लें, क्योंकि उनके लिए आवश्यक था कि उसी ग्रेड के उसी पद को होना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
तो इनको डिपुटेशन पर हम लोग ले रहे हैं।
जी।
वहाँ पर करीब एक सौ तिरसठ कर्मचारी, उनको हम लोग सारे कर्मचारियों को डिपुटेशन पर ले रहे हैं।
हम्म। जी।
जिनको डिपुटेशन में नहीं ले सकते, जिनका कोई कैडर नहीं है, उनको लखनऊ के अंदर ही ट्रांसफ़र किया गया है। डॉक्टर्स में नब्बे डॉक्टर्स थे, उसमें ये बात हुई कि डॉक्टर्स को कैसे लें हम लोग, तो हम लोगों ने कहा कि अगर 470 बेड हमको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं और अगर कोई डॉक्टर हमको ना मिला तो कैसे संभाल पाएंगे।
हम्म। जी।
तो इसलिए स्वास्थ्य विभाग से रिक्वेस्ट किया कि उन नब्बे डॉक्टरों में हमें चालीस डॉक्टर दे दीजिए, जैसे मेडिसिन में चार हो गए, पीडियाट्रिक्स में तीन हो गए, इस तरह से अगर ये हमारे साथ साल डेढ़ साल दो साल रहेंगे तब तक हमारे फैकल्टी बढ़ जाएगी, हम संभाल लेंगे।
हम्म।
तो डॉक्टरों को संबद्ध कर लिया, अटैच कर लिया है, और कर्मचारी कर्मचारी जो है उनको डिपुटेशन पर, और जो आउटसोर्सिंग कर्मचारी हैं उनको जैसे के तैसा ले लिया हमने।
जी। जी। जी, लेकिन विलय के दौरान कुछ डॉक्टर्स छोड़ के चले गए थे, तो उनकी क्या भरपाई हो गई क्या?
वही बताओ, कोई छोड़ के नहीं गए।
जी। जी।
नब्बे डॉक्टरों में हमने हमें केवल चालीस चाहिए था, वो चालीस हमें दे दिए गए।
हम्म।
बाकी जो पचास हुए वो लखनऊ में अच्छी जगह वहाँ सेटल हो गए।
जी।
ये ये मर्जी से हुआ है। उसमें भी देखा गया कौन आना चाहता है कौन नहीं आना। ऐसा नहीं कि नब्बे डॉक्टर आना ही चाहते थे, तो जो नहीं आना चाहते थे वो अन्य जगह गए, बाकी और लोगों को सेटलमेंट हो गया।
जी। जी। लोहिया संस्थान की तुलना बड़े संस्थानों से करते हैं, तो आप डायरेक्टर हैं, बड़ी जिम्मेदारी संभाल रहे हैं और बड़ी जिम्मेदारी संभालने के साथ साथ बखूबी संभाल रहे हैं। सबसे बड़ी बात, मरीजों की बेहतरी को आप समझ रहे हैं, तीमारदारों को उससे भी ज़्यादा समझ रहे हैं। सवाल ये है कि कौन-कौन सी जो ऐसी आपके अस्पताल में जो सुविधाएं हैं या यूं कहें कि अच्छा ट्रीटमेंट होता है, वो हमारे दर्शकों से आप क्या शेयर करना चाहेंगे कि विश्व स्तर पर सेवाएँ होती सेवाएँ होती हैं।
देखिए, अभी तो संस्थान के लिए हम बता देंगे, क्योंकि देखिए जो विलय हुआ है वहाँ पर जैसे मेडिसिन है, सर्जरी है, आर्थो है, इन चीज़ों में अभी हमें बढ़ा, अभी हमने शुरू किया है, तो अभी हम ये नहीं कह सकते कि उसमें हम बिल्कुल स्टैंडर्ड कर पा रहे हैं।
जी। हाँ। जी जी। हम्म। जी। लेकिन फिर भी एक मानक तक पहुँचे हैं। जी।
नहीं, ये ये तो हो जाएगा उस हाँ, लेकिन जो संस्थान में पहले से चला रहा है उसमें नेफ्रोलॉजी है, किडनी रोग है, डायलिसिस का है, ट्रांसप्लांट, किडनी ट्रांसप्लांट है, कार्डियक का जितने हमारे पास इतनी मशीनें हैं, शायद उत्तर भारत में कुछ मशीनें ऐसी नहीं हैं।
बिल्कुल, क्वालिटी मेंटेन जिसको। हम्म।
एक डिजिटल सबस्टेशन एंजियोग्राफी डीएसए होता है, उसमें ब्रेन में अगर कहीं ब्लीडिंग हो रही है तो आप ट्यूब डाल करके वहाँ ब्लीडिंग बंद कर सकते हैं, ये भी है। उसके बाद रेडियोथेरेपी में लीनियर एक्सेलरेटर जो है, कहीं कहीं एक है, कहीं दो, मेरे पास तीन है। और रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में इंटरनेशनल रेडियोलॉजी उसकी फैसिलिटी है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे यहाँ एक इक्मो मशीन है। आपने सुना होगा कि जब सारी मशीनें फेल हो जाती हैं, फेफड़ा काम करना बंद कर देता है, हार्ट भी बंद कर देता है, तो मशीन द्वारा हार्ट को, फेफड़े को चलाया जाता है लाइफ सपोर्ट पर, उसको इक्मो बोलते हैं।
जी, लाइफ सपोर्ट सिस्टम जिसको।
हाँ, उसको हाँ एक्स्ट्रा कार्पोरियल मैकेनिकल वेंटिलेशन बोलते हैं।
जी। जी।
वो क्या करता है कि जब फेफड़े में हवा नहीं जा पा रही है तो हाँ, तो, तो ब्लड आता है बाहर, और बाहर जो है उसको ऑक्सीजन दिया जाता है और फिर वापस शरीर में जाता है।
पंपिंग के जरिए। जी।
हार्ट नहीं कर रहा तो हार्ट को सपोर्ट करता है कि तुम पंप करो।
जी।
ये वेंटिलेशन के और इसके ऊपर की चीज़ है।
जी।
ये इक्मो हमारे यहाँ अभी मेरे ज्वाइन करने के बाद दो मरीजों में लगा था, और संस्थानों में या तो नहीं है और है तो काम नहीं कर रहा है।
जी। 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 लेकिन डॉक्टर साहब, एक सवाल बहुत अहम इसी दौरान जब आप उपलब्धियाँ गिना रहे हो तो मेरा ये सवाल पूछना भी लाजमी है। ये सवाल मुझे पूछने में भी बहुत अच्छा लगता है और आपको जवाब देने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन अक्सर जब हम कई लोग ऐसे आते हैं कि जब डायलिसिस को लेकर के किडनी खराब में उनको कह रहे हैं डेट पे डेट मिल रही है, व्यवस्था नहीं है, इसके लिए क्या कुछ करा जाए? ये सबसे बड़ी समस्या है।
इसके लिए बहुत सही है कि सुविधाओं को और जगह बढ़ाई जाए।
जी।
देखिए, मैं देखता हूँ मेरे पास इंस्टीट्यूट में जो मरीज़ आते हैं उसमें वन थर्ड मरीज़ ऐसे हैं जिनका इलाज अच्छी तरह से और कहीं हो सकता था, बल्कि आधे से ज़्यादा।
रेफर के हम्म।
तो अगर ये सुविधाएँ कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पर, ये सुविधाएँ जिला अस्पताल, ये सुविधाएँ और मेडिकल कॉलेज में हों, तो फिर हमारे यहाँ क्यों आए लोग, इतनी भीड़ क्यों हो? इसका उत्तर देखिए, जित, जितने बेड हम बढ़ाएंगे, देखिए बड़ा सरल कहना है कि और बेड बढ़ा दिया जाए, केवल बेड से इलाज नहीं होता है, इलाज होता है डॉक्टर में नर्सेस का।
अच्छे डॉक्टर्स नर्सेस स्टाफ।
अब अगर एक, आप समझ रहे हैं, एक आईसीयू पर एक नर्स हमेशा होनी चाहिए, तो अगर आप एक बेड बढ़ाते हैं तो चार नर्स, छः बेड का आईसीयू खोलते हैं तो चौबीस नर्स आपको अपॉइंट करना पड़ेगा, दस डॉक्टर अपॉइंट करने पड़ेंगे, दस वार्ड बॉय करने पड़ेंगे, दस स्वीपर करने पड़ेंगे। तो इसमें पैसा लगता है। अब सरकार के पास संसाधन भी सीमित होते हैं, इससे अच्छा क्यों ना ये सुविधाएं पेरिफेरी पर हों, जिससे कि वहाँ पर पेशेंट को सीरियस होने की नौबत ही ना आए।
जी।
तो बेड बढ़ाने से समस्या नहीं बढ़ने सॉल्व होने वाली, ये और जगह सुविधाएं बढ़ाने से ठीक होगा।
फिर पीएचसी पीएचसी और सीएचसी में अगर बेहतर सुविधाएँ हो जाएँ तो शायद मरीजों को एम्स और बड़े अस्पतालों में जाना ही ना पड़े।
देखिए, डायलिसिस जैसे है, जिला अस्पतालों में व्यवस्था सरकार की तरफ से है।
जी। जी।
अब यह है कि वहाँ पर कार्य कुशलता बढ़ाई जाए, ये भी बात है कि भाई मान लीजिए वहाँ पर, मुझे इसमें सामाजिक पक्ष भी लगता है, समाज को भी सोचना चाहिए।
हम्म।
मान लीजिए जिला अस्पताल में कोई गया किडनी का मरीज, डॉक्टर भी तैयार है डायलिसिस करने को, वहाँ पर किसी तीमारदार ने कह दिया, कोई रिश्तेदार आ गया कि साहब अगर आपकी हिम्मत है करिए इलाज, वरना रेफर कर दीजिए।
जी।
अगर ये बोल देगा आपकी हिम्मत है करिए, देखिए इलाज जो है कोई गारंटी तो लेता नहीं, कोई ईश्वर नहीं है, पूरा प्रयास करता है, उसमें वो डॉक्टर घबरा जाता है, कहता भैया हम अपनी हिम्मत से करेंगे, कह नहीं बताइए बेस्ट इलाज करिए वरना रेफर करिए।
जी। और ये समस्या मैंने देखा कि अक्सर एज बीइंग जर्नलिस्ट मेरा एक सवाल आपसे ये है कि लोहिया संस्थान में सबसे ज्यादा नजर आती है कि रेफर केस बहुत ज्यादा आते हैं, ये भी
है, क्योंकि अब, अब देखिए वेंटिलेशन के लिए रोज़ वेंटिलेटर के लिए आज ही करीब दस फ़ोन हमारे पास आए, शिफ्ट करना है, क्योंकि प्राइवेट में बहुत खर्चीला हो जाता है।
हम्म।
और हमारे पास जितने अगर वेंटिलेशन मान लीजिए आज दस है, पंद्रह है, बीस भी हम बढ़ा लेते हैं, फिर भी समस्या उससे नहीं सॉल्व होगी। समस्या तभी सॉल्व होगी जब और सेंटर्स में इसकी सुविधा बढ़ाई जाए।
जी डॉक्टर साहब, अगर लोहिया संस्थान की हम बात करें इमरजेंसी की, तो इमरजेंसी में किस तरीके का प्रावधान है, फौरी तौर पर किस तरीके पर किस तरीके का,
अच्छा, इमरजेंसी अभी हम सुधार रहे हैं, क्योंकि अभी संस्था जी बड़ी मुश्किल, क्योंकि इमरजेंसी संस्थान की इमरजेंसी अभी केवल बहुत प्रोटेक्टेड थी, आठ दस बेड थे मुश्किल से।
क्योंकि कई बार हमने ब्रेकिंग ऐसी पढ़ी। हम्म, हम्म।
अब जब लोहिया अस्पताल को ले लिया, जहाँ की टोटल इमरजेंसी आती है, इतनी भीड़ होती है, और वहाँ की व्यवस्था कल्चर दूसरा था, हमारे जब डॉक्टर गए वहाँ पर तो ये मुश्किल हो गया संभाल पाना।
हम्म, हम्म। हम्म।
देखिए होता क्या है कि इमरजेंसी इमरजेंसी मरीजों के लिए होता है। यहाँ मैंने देखा कि तीन सौ मरीज अगर इमरजेंसी में आ रहे हैं तो दो ढाई सौ ऐसे हैं जिनको इमरजेंसी नहीं है, वो दुकान बंद करके आ रहे हैं, चलिए बुखार चलो दिखा लिया जाए।
हम्म।
तो ये इमरजेंसी मरीजों के लिए, अब कोई इमरजेंसी वाला आता है उसका समय जाया होता है, उसको आप नहीं देख पाते।
जी।
तो ये कल्चर हमें टालना पड़ा। हमने कहा भाई किसी को बुखार बता दीजिए, दवा लेके चलिए, कल दिखा लीजिए। तो इमरजेंसी में अगर आप आउटडोर के मरीज ढाई सौ देखेंगे तो बेचारा जो सीरियस है उसको कब देखेंगे। तो धीरे धीरे करके हम इस संदेश को दे रहे हैं कि इमरजेंसी में केवल इमरजेंसी के मरीज आएंगे तो उन चालीस मरीजों पर हम ज़्यादा ध्यान दे पाएंगे।
जी।
ढाई सौ मरीज जिनको हल्का बुखार उल्टी हो गई वो कहीं और दिखा सकते हैं।
जी।
तो हमारा फ़ायदा ले, हमारा उपयोग तब करें जिस जिसके लायक हम हैं, रादर देन कि उल्टी हुई लाके कहा वहाँ भीड़ हो गई और जो सीरियस मरीज है उसको नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि संसाधन सीमित होते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो ये भी हमें धीरे धीरे करके समय लग रहा है। फिर इमरजेंसी में बढ़ा रहे हैं, उसमें काफ़ी टाइल्स लगा रहे हैं, कमरों की साइज़ बढ़ा रहे हैं, बैठने के लिए वो बेंचेस बढ़ा रहे हैं, पानी का देख रहे हैं। फिर इस तरह कोशिश कर रहे हैं कि इमरजेंसी में कोई आता है तो तुरंत जो शिफ्टिंग है, जैसे कि फर्स्ट स्टेज कहाँ, सेकंड कहाँ शिफ्ट करना है, थर्ड कहाँ शिफ्ट करना है, इसकी व्यवस्था कर रहे हैं।
जी। तो डॉक्टर साहब की कोशिशें लगातार जारी हैं। डॉक्टर एके त्रिपाठी जी हमारे साथ बने हुए हैं। इसके अलावा डॉक्टर साहब से कुछ और भी सवालों के जवाब लेंगे कि डॉक्टर साहब जब बेहतरी की बात करते हैं तो मैं डॉक्टर साहब के बारे में खुद मैं अभी जब पढ़ रहा था कि मरीजों को बेहतर से बेहतर चिकित्सा की सुविधा मिले और इसके लिए ग्रामीण इलाकों के लोगों की भी चिंता है और इसके लिए काफी कैंप भी लगाएँ। उनका किस तरीके का रिस्पांस आ रहा है, इसका भी जवाब लेंगे। छोटा सा ब्रेक, फौरन हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं खास बात। लोहिया संस्थान के निदेशक डॉक्टर ए के त्रिपाठी जी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। कुछ और भी सवालों के जवाब लेंगे। डॉक्टर साहब, जब आप जितना बताते जा रहे हैं मन करता है और भी ज्यादा पूछें, क्योंकि हम बात अपनी तरफ से, मेरे सवाल नहीं है, ये मरीजों के लिए हम और उनके तीमारदारों से जुड़े सवाल हैं। डॉक्टर साहब, जब आप चिंता करते हैं तब मैं अभी जानकारी ले रहा था, जब अभी नेट पे आपके बारे में जब जानकारी निकाला था तो आप ग्रामीण इलाकों में भी बेहतर सुविधाओं के लिए अपनी प्रतिबद्धता जाहिर कर रहे हैं, निःशुल्क कैंप लगाते हैं, कैसा रिस्पांस आ रहा है?
आ, मैं 36 साल से करीब 1989 86 से शुरू किया और वो भी अपने गांव में शुरू किया। कोई भी काम आप शुरू करते हैं, कहीं बाहर शुरू करते हैं तो अच्छे माने जाते हैं, अपने गांव में शुरू करना, क्योंकि आप गांव में वही वाले हैं। दूसरा होता है अपने इलाके में शुरू करिए तो एक्सेप्टेंस नहीं होता कि साहब यहाँ आए हैं, क्यों आए हैं, कैसे आए हैं। तीसरा, अगर आप कोई अच्छा काम शुरू करते हैं, चैरिटी अच्छा काम, तो उस पर दस तरह के सवाल उठते हैं। ख़राब काम शुरू करते कोई सवाल नहीं उठाता। तो इस वजह से शुरू में परेशानी हुई, लेकिन ये हुआ कि लक्ष्य से हमें हटना नहीं है। करीब चार साल लग गए जब लोग समझ पाए कि मैं लखनऊ से 220 किलोमीटर जाता हूँ गांव पर, लोग आके वहाँ दिखा लें।
जी।
क्योंकि होता है, इसको ईर्ष्या कहिए, जलन कहिए, या ये कहिए कि भाई अपनी तरफ के हैं, गांव के हैं, क्यों इनको दिखाएं, कहीं और जाके दिखा लें। तो इसमें चार साल लगा। उसके बाद से करीब नब्बे किलोमीटर के दूर तीन चार ज़िलों से लोग इकट्ठा होते हैं थे और वहाँ पर सुबह छः से लेकर शाम के छः तक देखना लगातार, और दस मरीज़ वहाँ से चुन करके मेडिकल कॉलेज के जीएमसी में लाके एडमिट करता था।
जी।
और पूरी उम्मीद करता था कि जो दस हम भर्ती कर रहे हैं, क्योंकि सबको पूरी सहूलियात तो दे नहीं सकते, सबको संतुष्ट नहीं, तो उसमें होता था कि अगर दस में दो लोग अगर तारीफ़ कर दें और चार लोग चुप रहें, चार लोग चुप रहें और चार बुराई करें, तो दस हो गया।
जी। तो बाकी के
तो दस में अगर सिक्सटी परसेंट हमारे फेवर में हो गए तो बहुत है फिर, क्योंकि मुझे बहुत कुछ मिल गया।
जी।
क्योंकि देखिए केवल मरीज़ का फ़ायदा नहीं हुआ, अगर मैं ढाई तीन सौ मरीज़ देख रहा हूँ तो मेरे ज्ञान में वृद्धि हुई, तो उनसे मुझे मिल रहा था ज़्यादा, उनका तो उनको तो मिल ही रहा।
बिल्कुल। जी। चलिए, ज्ञान में वृद्धि की आपने बात की तो मेरा सवाल तुरंत आपसे यही है कि पंद्रह पंद्रह मेडल आपको मिले, किस तरीके से पढ़ते थे और जो नई पौध जो आ रही है उसके लिए क्या संदेशा देना चाहेंगे?
देखिए, बिना इसका नॉलेज का कोई विकल्प नहीं है, ठीक।
बिल्कुल सर।
और नॉलेज होने के बाद आप इतना आत्मविश्वास इतना बढ़ता है कि कोई आपको कुछ भी कहे, कुछ भी समझे, अंदर से आप मजबूत रहते हैं, मुझे आता है। जहाँ तक पढ़ने का सवाल सवाल अभी बच्चों को सिखाता हूँ कि तो आप समय की कमी नहीं है। मुझे याद है मैं कलेक्टरगंज बस स्टेशन कानपुर से गांव बस जाता था, तो जो रास्ते में होता था, रास्ते में लाइट आती थी बस की, उससे मेरा एक सब्जेक्ट तैयार हो जाता था। लोहिया इंस्टीट्यूट में बच्चों ने कहा कैसे पढ़ें, हमने कहा टेस्ट सरप्राइज टेस्ट होगा। और कैसे पढ़े, हमने कहा चलो एकेडमिक ब्लॉक से आओ, 300 मीटर पड़ता है, 300 मीटर में जो पढ़ाया जा रहा है आपको रिवाइज करने का तरीका बता दे रहे हैं, लेकिन मन रखो कहीं और मन भटकने ना पाए।
जी।
तो इसके लिए एकाग्र होना, एकाग्र एका, एकाग्रता चाहिए एक तरह।
मेडिकल के स्टूडेंट का तो मन बहुत भटकता है हॉस्टल्स।
तो वही <laughs> वही समझाता हूँ, उसमें उसमें ऊपर से 20 बच्चे जो कम अटेंड करते हैं उनको बुलाता हूँ, बैठाता हूँ, और ये भी कहा बेटा तुम नहीं पढ़ोगे पिताजी को बुलाएंगे।
जी।
हमने कहा देखो आप, तुम्हारी इज्जत मेरी इज्जत साथ है, मैं यहाँ आया हूँ, मेरी इज्जत का ख्याल रखो।
जी।
तो कोशिश से बच्चे समझ जाते।
और डॉक्टर साहब इसके लिए आपकी एक पहल थी, झरोखा लाइब्रेरी भी आपने केजीएमयू में शुरू करी।
हाँ हाँ जी जी, वहाँ पर मरीजों के लिए किया था। वहाँ ये था कि जो काफ़ी कुछ आजकल असंतुष्टि है या जो मारपीट हो रही है वो कम्युनिकेशन गैप से हो रही है। जो हम कहना चाहते हैं मरीज नहीं समझता, जो मरीज कहना चाहता है वो हम नहीं समझते। कहते हैं कि गुफ्तगू रोज़ होती है, हमारी मुलाकात नहीं होती, तो मुलाकात अंदरूनी मुलाकात नहीं हो पाती, बात मुलाकात होती बात नहीं होती।
मुलाकात होती पर बात नहीं होती।
तो उसमें कहा कि अगर हम आ, उनका संवाद करें, उस संवाद में ये भी रखा था कि उनके लिए एक लाइब्रेरी बना लें, वाचनालय बना लें, वहाँ बैठें, किताबें इशू करें, उनसे वो अपना पढ़ें और बीच बीच में उनसे हम पूछें कि उनकी क्या दिक्कतें हैं।
जी, तो लोहिया में भी कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट लाए हैं क्या?
देखिए वहाँ छोटा डिपार्टमेंट था, चल जाता था।
जी।
अब मैं एक सुधर जाए उसके बाद मैं करूँगा, यहाँ लाइब्रेरी भी रहेगी, कम्युनिकेशन पेशेंट ग्रुप के साथ बातें भी होंगी।
जी।
लेकिन मुझे मालूम है अभी मैं सुधार लूँ, अभी तो अभी बात करूँगा तो इतनी शिकायतें लोग करेंगे, इतनी इतनी अपेक्षाएं रखेंगे, मैं खुद परेशान हो जाऊँगा। पहले अपनी तरफ से सुधार लूँ, उसके बाद ये बात शुरू करूँ।
जी, आपके तीमारदारों की सुविधाओं के लिए एक प्रसादम सेवा भी चलती है, उसमें भी आपका बड़ा सहयोग रहता है, जिसे विशाल सिंह जो लखनऊ के फूड मैन चलाते हैं वो।
बड़ा अच्छा चल रहा है इसमें।
जी।
तीमारदारों में, बल्कि मेडिकल कॉलेज में तो हमने ये किया था कि तीमारदारों के लिए भोजन उनके बिस्तर पर पहुंचता था, एक व्हाट्सएप से जाता था पूरा।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल।
क्योंकि वहाँ देखिए केवल तीस बिस्तर हमारे पास थे हेमेटोलॉजी में, तो उसमें साढ़े तीन बजे व्हाट्सएप चला जाता था कि how many packs we will need, तो वहाँ से साढ़े छः बजे बिस्तर पर डिलीवर करवा देते थे एनजीओ के माध्यम से।
जी। जी।
सोच रहा हूँ यहाँ भी एक बार स्ट्रीमलाइन हो जाए तो यहाँ भी हमारा आदमी जाएगा साढ़े तीन बजे और वो देखेगा किस वार्ड में किसको चाहिए, जैसे रेलवेज में होता है, और फिर एनजीओ आएगा, सबको एक एक पैकेट वहाँ डिलीवर करेगा, लेकिन इज्जत के साथ।
जी।
होता क्या था, लोग आके केला अगर बचा हुआ केला बांट रहे हैं, ये कोई भिक्षा नहीं है, क्योंकि उसकी इज्जत होती है, मजबूर है बेचारा।
नहीं।
तो हमने मना कर दिया, हमने कहा ना, कभी जो हमें चाहिए वो आप दीजिए, इस तरह से बांटना नहीं, फेंक नहीं बांटना है।
जी।
इज्जत साहब से नोट करिए, उनकी डिमांड लिखिए और फिर उनको जा करके उनके बिस्तर पर दीजिए इज्जत के साथ।
डॉक्टर साहब आप इतने सवालों के जवाब दे रहे हैं, मुझे लग रहा है अगर मेडिकल संस्थान में आप जैसे एक दो निदेशक हो जाएं तो जो हम लोग कभी-कभी ब्रेकिंग पढ़ते हैं ना कि मरीजों डॉक्टर्स के बीच जो झड़प की खबरें हैं वो खत्म ही हो जाए और सिस्टम भी अच्छा हो जाए।
अब देखिए कोशिश तो यही है। <laughs>
जी, चलिए, जब हम मेडिकल टर्म की बात करते हैं तो अगर कोर्स मटेरियल की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा अंग्रेज़ी में है, लेकिन आपकी भाषा पे भी पकड़ है और मुझे ये जानकारी, मतलब मैंने कलेक्ट की है, नेट से की है, ऐसा नहीं है कि मैंने कि जा कर के की है, कि आपने हिंदी में भी काफ़ी वर्क किया है मेडिकल में और आपको उसके लिए सम्मानित भी किया गया हिंदी संस्थान की तरफ से।
और उर्दू में यदि माहिर भी हूँ।
क्या बात है, भाषाओं का संगम सब यही है।
देखिए, मेरा ये कहना है, देखिए ज्ञान जो है किसी भाषा का मोहताज नहीं है, ज्ञान है और भाषा हमारी हिंदी है। विद्यार्थियों से कहता हूँ, जैसे मैं वाइवा लेता हूँ, कोई बच्चा अंग्रेजी नहीं बोल पा रहा ठीक से, लेकिन मैं देखता हूँ क्या उसे रोग की पकड़ है, उसे नॉलेज है। हमें ये देखना है कि उसको रोग का नॉलेज है, मरीज का इलाज कैसे कर रहा है। हमें ये नहीं देखना उसका लैंग्वेज क्या है, क्योंकि हमें देखना उसको प्रेम की भाषा है कि नहीं, लगाव की भाषा है या ज्ञान की भाषा है कि नहीं है।
जी।
वहाँ वहाँ हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू सब गौण हो जाता है। तो इसलिए फिर मरीज से कम्युनिकेट करने में अगर उसकी लैंग्वेज आपकी लैंग्वेज मिल रही है, बड़ा आसान हो जाता है।
जी।
जैसे मुझे याद है कि गांव में, देखिए पूर्वी उत्तर प्रदेश में करीब हर दस मील पर तो डायलेक्ट बदलते हैं। उन, अब आप समझ रहे हैं कि डायलेक्ट अगर उससे पूछ लिया कि आप कहाँ के हैं, अच्छा खलीलाबाद से लग रहे हैं आप, तो आप आपको कैसे मालूम पड़ गया, प्रेम बढ़ गया।
जी।
तो इसलिए भाषाओं का ज्ञान,
प्रेम बढ़ गया और मरीजों की आधी बीमारी दूर हो गई। कहते हैं डॉक्टर अगर अच्छे से हाल पूछता है तो मरीज की बीमारी आधी वैसे ही कम हो जाती है।
तो इसमें ये भाषा बहुत इसका बड़ा रोल होता है। फिर यह फिर अधिक अलग अलग लैंग्वेजेस के लोग आते हैं। फिर चूंकि ये हुआ कि जो अंदर भावनाएं हैं उसको लिखा भी जाए, इन सब चीज़ों के लिए शब्दकोश अच्छा होना आवश्यक है। इसलिए कोशिश किया कि लिटरेचर जो मौका मिलता है।
जो अंबेडकर के जो पटना साहिब जहाँ के आप बिलोंग करते हैं, वहाँ के लोगों के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे?
अंबेडकर नगर मेरा गांव है।
जी।
अब अपने गांव वालों से क्या कहना, देखिए कितना भी करूँगा गांव वाले तब भी कहेंगे कम कर रहे हो।
क्यों गांव वालों के सामने उनका लाल बैठा हुआ डायरेक्टर बना हुआ आज इंटरव्यू दे रहा है, ये इससे बड़ी क्या कम बात है।
हाँ ठीक है, देखिए ये बहुत बड़ा ऋण है।
जी।
हाँ देखिए कोई आदमी खुद नहीं बनता है, बड़े हुए हैं तो वहीं की मिट्टी है, वहीं की खुशबू है, वो वहीं के पेड़ पौधे हैं, साग सब्जियां हैं, उनका प्रेम है, उसी से आदमी का शरीर बढ़ता है।
जी।
पहले चौदह साल गांव में पूरा बीता, हाई स्कूल गांव से किया, तो सब कुछ तो वहीं का है फिर। तो ये तो ऋण है और इसको जितना पे बैक कर पा रहे हैं कोशिश कर रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब, आज के वर्तमान परिवेश में अगर हम खाली राजधानी लखनऊ की बात करें तो पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, सांस लेना दूभर हो गया है। क्या हमारे आम दर्शकों के लिए कुछ कहना चाहेंगे, कैसे निजात मिल सकती है या घर बैठे क्या कुछ कर सकते हैं उपाय?
देखिए ये किसी एक की जिम्मेदारी नहीं है, हम सभी को अपनी जिम्मेदारी समझनी है। चाहे वो कूड़ा फेंकने वाली बात हो, चाहे कूड़ा जलाने की बात हो, उसको ना करें। कोशिश ये करें, जैसे मैंने गांव में एक मुहिम चालू किया था कि सब्जी घर पर कुछ बोएं, और मौसम में बोएँ जिससे कि उनको ये अंग्रेज़ी खाद की ज़रूरत ना पड़े, दवाओं की ज़रूरत ना पड़े। और अपने गांव में सफल भी था, जाके देखता था कि एक सब्जी आपको बनानी है, कुछ तो इससे कम होगा। फिर पेस्टिसाइड्स है, इंसेक्टिसाइड्स है, इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग ना हो। गाड़ियों का भी है कि अब एक दो मील जाना तब भी लोग स्कूटर चला जा रहे हैं, मोटरसाइकिल चला जा रहे हैं, जितना पैदल हो। अब हम सबको एक जागरूक होने की आवश्यकता है, इसको विकास ना समझें, हम लोग पीछे जा रहे हैं।
बिल्कुल।
क्लाइमेट चेंज होने से बहुत इसको आजकल इमरजेंसी बोल रहे हैं।
ये विकास की राह में बड़ा रोड़ा एक तरीके से कह सकते हैं इसको।
ये बहुत ये ये पूरे प्लेनेट के लिए बहुत खतरा है। कहते हैं कि अगर दो डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा बढ़ गया टेम्परेचर तो प्रलय आ जाएगा। तो इसलिए अब हमें सबको जागरूक होना है, हर आदमी को करना है, सबकी जिम्मेदारी है। ये नहीं कि आग लगी किसी और चौराहे पर, मेरा घर तो सुरक्षित है, मेरे घर में भी आग लग सकती
जी, लेकिन जो डॉक्टर साहब जो खांसी जैसी जो चीज़ें आजकल सांस लेना में दिक्कत आ रही, इनके लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या उपाय कर सकते हैं?
अब इनके लिए जैसे कोशिश ये करें कि सुबह शाम जैसे जो बुजुर्ग हैं या छोटे बच्चे हैं उनको ज़्यादा परेशान करता है, या जिनको सांस का रोग पहले से है या एलर्जी है, उनको विशेष रूप से सावधान होने की ज़रूरत है।
जी, यानी कि सावधानी हम सबको बरतने की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, चलते चलते एक सवाल का जवाब, कुल मिलाकर के एक निदेशक के तौर पर, लोहिया संस्थान के निदेशक के तौर पर डॉक्टर ए के त्रिपाठी जी, प्रोफेसर ए के त्रिपाठी जी, क्या कुछ कहना चाहेंगे संदेशा हमारे चैनल के माध्यम से, और खास करके मरीजों को बेहतर चिकित्सा सुविधा मिले?
सबसे पहले धन्यवाद देना चाहेंगे अपने इस संजोग का कि मुझे इतना ये चुनौती भरा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है। मुझे सौभाग्य मिला है कि मैं एक बहुत बड़े कैनवास पर स्तर पर मरीजों के अच्छे इलाज के लिए, बच्चों की अच्छी पढ़ाई के लिए प्रयास कर सकूं। और मेरी पूरी अपेक्षा है, और ये अपेक्षा भी है लोगों से कि हमारी मजबूरी भी समझें। देखिए, हम उनकी मजबूरी समझें, हमारी मजबूरी समझें, और दोनों मिलकर काम करें तो निश्चित रूप से बेहतर कर सकते हैं।
तो बिल्कुल मरीजों को भी चिकित्सकों के साथ कहीं ना कहीं सामंजस्य बिठाने की ज़रूरत है। यानी कि डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, आप आए हमारे चैनल में और तमाम सारे हमने आपके से जो सवाल किए और आपने बहुत ही बेबाकी से जवाब दिए। तो डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर ए के त्रिपाठी जी, लोहिया संस्थान के निदेशक, आज हमारे साथ जुड़े, खास बात में आए और उन्होंने तमाम सारे सवालों के जवाब दिए। तो खास बात में आज बस इतना ही, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।